हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल yahoo baba पे। ये हमारा bootstrap कोर्स से रिलेटेड 24 tutorial है और इस कोर्स में आप bootstrap की बटन की क्लासेस सीखने वाले हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास bootstrap के अंदर अलग अलग कलर्स के बटन्स आते हैं कुछ इस तरीके से। इस तरह के अगर आप बटन बनाना चाहते हैं bootstrap के अंदर तो जस्ट आपको क्या करना है, आपको एक बटन टैग लेना है और उसके अंदर कोई भी टाइप दे देनी है, या तो बटन या सबमिट, और उसके साथ आपको bootstrap की एक स्पेशल क्लास लगानी है जिसको हम कहते हैं बीटीएन। बीटीएन मतलब बटन। बीटीएन क्लास लगाने से होगा क्या, आपके जो बटन्स की शेप है वो कुछ इस तरीके से हो जाएंगी। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर पैडिंग आ रही है प्रॉपर, हाइट और विड्थ आ रही है। और अगर आप इसके साथ इसको कलर भी देना चाहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो इसके लिए भी अलग अलग क्लासेस आती हैं कुछ इस तरीके से। आपको बीटीएन क्लास के साथ ही ये दूसरी क्लासेस भी लगानी है। जैसे अगर आप ब्लू कलर देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देंगे बीटीएन हाइफन प्राइमरी, और अगर ग्रे कलर में बटन लगाना चाहते हैं तो आप देंगे बीटीएन हाइफन सेकेंडरी, ग्रीन के लिए बीटीएन हाइफन सक्सेस, रेड के लिए आप देंगे बीटीएन हाइफन डेंजर, येलो के लिए बीटीएन वार्निंग, और ये टील कलर के लिए आप देंगे बीटीएन इन्फो। इस तरह लाइट ग्रे और डार्क ग्रे में भी अलग अलग बटन्स के लिए क्लासेस हैं, बीटीएन लाइट, बीटीएन डार्क, और अगर आप सिंपल लिंक दिखाना चाहते हैं तो आप देंगे बीटीएन हाइफन लिंक। तो ये क्लासेस आपको दोनों देनी है, ये लगानी जरूरी है, तभी आपका जो बटन है उसकी शेप कुछ इस तरीके से आएगी। और उसके साथ अगर आप कोई कलर देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको साथ में ये वाली क्लास लगानी होगी। अब यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा बटन टैग ही लेना है, इसके लिए आप दूसरे टैग्स भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसके लिए एंकर टैग भी ले सकते हैं। ये देखिए मैंने जैसे एंकर टैग लिया और एंकर टैग के अंदर यहाँ पे दो क्लासेस लगा दी, बीटीएन जो इसको बटन बना देगी और साथ में इसको कलर दिया ब्लू कलर का, बीटीएन हाइफन प्राइमरी। इसके साथ आप यहाँ पे रोल भी लगा सकते हैं, ये देना जरूरी नहीं है। इसको देने से होता क्या है, आपके बटन पे पॉइंटर जो है वो कर्सर आ जाता है, उसकी वैल्यू हो जाती है कर्सर। बिल्कुल ऐसे ही आप बटन टैग भी ले सकते हैं, जस्ट आपको उसकी टाइप चेंज करनी है सबमिट, या आप इसकी जगह इनपुट टैग भी ले सकते हैं। ये देखिए इनपुट टैग में मैंने यहाँ पे ले लिया बटन, या इसकी जगह पे जो हम बटन फॉर्म्स के अंदर लेते हैं सबमिट और रीसेट, उसको भी हम यूज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर टाइप सबमिट या रीसेट, जैसे आपको यहाँ पर bootstrap की क्लासेस ही ऐड करनी है। अब जैसे अभी आपने बटन देखे हैं, यहाँ पर स्टाइलिंग देखी है उनकी, उसमें कुछ अलग स्टाइल भी आता है हमारे पास, उसको हम कहते हैं आउटलाइन बटन्स, कुछ इस तरीके से। यहाँ देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जस्ट बटन पे एक क्लास ऐड और करनी है जिसको हम कहते हैं बीटीएन हाइफन आउटलाइन, और उसके बाद कलर का नेम। ये देखिए प्राइमरी जो होता है ब्लू कलर के लिए, ग्रे के लिए सेकेंडरी, ग्रीन के लिए सक्सेस, डेंजर के लिए रेड। बिल्कुल ऐसी हमारे पास और भी क्लासेस हैं, मगर यहाँ पे एक बात आपको हमेशा याद रखनी है, ये क्लासेस तभी वर्क करेंगी अगर आपने साथ में एक स्पेशल क्लास लगा रखी होगी बीटीएन, जो कि इस एंकर टैग को या बटन टैग को, इनपुट टैग को बटन बनाएगी और उसकी शेप वैसी बनाएगी। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि ये बटन को हम कैसे यूज कर सकते हैं।
यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है buttons dot H T M L और इसके हेड टैग के अंदर मैंने यहाँ पर एक मेटा टैग डाला व्यू पोर्ट नाम से और उसी के नीचे यहाँ पर मैंने bootstrap की एक्सटर्नल सी एस एस की फाइल को इंक्लूड किया है और उससे नीचे यहाँ पर मैंने अपनी खुद की भी फाइल बनाई है स्टाइल डॉट सी एस एस। इसके अंदर जस्ट मैंने कंटेनर को एक बॉर्डर दिया है, आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का बॉर्डर है। अब यहाँ पर मैं आता हूँ बॉडी टैग के अंदर। यहाँ पर देखिए मैंने कंटेनर लिया है, उसके अंदर एक हेडिंग दी है और यहाँ पर एक रो लगाई है डिव पे और उसके अंदर यहाँ पर मैंने कॉल नाम का एक डिव लिया है, मतलब कि फुल विड्थ का, और इसको वाई एक्सिस में पैडिंग दी है। अब यहाँ पर मैं अपनी बटन क्लास को लगाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एंकर टैग ले लेता हूँ और इसके अंदर जस्ट कुछ भी लिख देता हूँ अभी, जैसे सबमिट। और यहाँ पर मुझे क्लास लगानी है bootstrap की। पहले तो मैं लगाऊंगा बी टी एन और बी टी एन के साथ मेरे को बताना है कि मैं इसको कौन सा कलर देना चाहता हूँ। तो जैसे मैं ब्लू कलर सेट करना चाहता हूँ तो उसके लिए क्लास है B T N hyphen primary. ये देखिए अभी मैं आपको इतना ही चेक कराता हूँ। या मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश, ये देखिए ये हमारा बटन आ चुका है। जैसे ही मैं इस पर होवर करूंगा देखिए इसका जो कलर है वो भी डार्क हो रहा है। इसी तरह हमारे पास दूसरे कलर्स भी हैं, उसके लिए जस्ट मुझे क्या करना है, मैं इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ जैसे सेकेंडरी सक्सेस। मैं यहाँ पर ज़रूरी नहीं एंकर टैग ही लूँगा, मैं बटन लेकर भी दिखा देता हूँ आपको। और यहाँ पर एच आर ई एफ हटा देना है। यहाँ टाइप में आप कुछ भी ले सकते हैं, जैसे मैंने ले लिया बटन और इसको क्लास के साथ जो आप क्लासेस यूज़ कर रहे हैं वो सेम ही क्लासेस रहेंगी, बस यहाँ पे आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने कुछ कलर्स लिए, मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया और यहाँ के रिफ्रेश, ये देखिए आप देख रहे हैं ये सारे कलर्स के बटन आ चुके हैं। और यहाँ पे देखिए जो मैंने लास्ट में दो बटन डाले हैं उनके बीच में स्पेस नहीं आई है। तो स्पेस कब आएगी, जब आप एंकर टैग्स ले रहे होंगे। तो ये हमारे नॉर्मल बटन्स हैं। अब यही बटन्स के अंदर हम अगर आउटलाइन वाला स्टाइल लगाना चाहते हैं तो वो भी हम लगा सकते हैं। तो उसके लिए जस्ट मैं क्या करता हूँ, मैं एंकर टैग को ही कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर जो ये मेरी बी टी एन क्लास है इसके साथ में मेरे को इस क्लास का नेम चेंज करना है। मेरे को जस्ट इसके बीच में लिख देना आउटलाइन। तो यहाँ पर देखिए बी टी एन के बाद मेरे को लिखना है आउटलाइन और इसके बाद मैं कौन सा कलर लगाना चाहता हूँ, तो हमारे कुछ कलर्स रह गए हैं। तो जैसे एक कलर है इन्फो, मैं इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। एक कलर है डार्क, जो कि डार्क ग्रे कलर ले आएगा। यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। यहाँ कुछ गड़बड़ हुई है, मैं एक बार चेक करता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो मैंने बटन टैग लिया था, यहाँ क्लोजिंग में एंकर टैग रखा हुआ है, ये भी गड़बड़ है।
यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आउटलाइन वाला बटन आ गया। हम जितने भी ये कलर्स हैं सब में आउटलाइन लगा सकते हैं। तो ये हमारे पास दो तरीके के बटन के स्टाइल्स आते हैं और इसके साथ हमारे को मिलते हैं बटन के अलग अलग साइजेस। आइए उसको देखते हैं। देखिए हमारे को यहाँ पर तीन तरीके के बटन के साइजेस मिलते हैं। एक तो हमारे पास नॉर्मल बटन होता है जैसे कि अभी आपने देखा, एक इससे बड़ा बटन होता है कुछ इस तरीके से, और एक इससे छोटा बटन होता है। तो जोन सा भी आपको बटन लगाना है सबसे पहले आपको उस पर क्लास लगानी है बी टी एन, जैसा कि अभी आपने देखा। और अगर आप नॉर्मल बटन से बड़ा बटन बनाना चाहते हैं तो उस पर आप स्पेशल क्लास लगाएंगे B T N hyphen L G, मतलब कि लार्ज बटन। और अगर आप छोटा बटन लगाना चाहते हैं तो उस पर आप स्पेशल क्लास लगाएंगे B T N hyphen S M, मतलब कि बटन स्मॉल। तो नॉर्मल केस के लिए तो हम सिंपल बटन ही लगाएंगे, लार्ज के लिए B T N hyphen L G और स्मॉल के केस में B T N hyphen S M. तो ये तीन साइजेस हैं हमारे पास बटन के। इसमें एक अलग बटन भी आता है, उसको हम कैसे यूज करते हैं। देखिए मान लीजिए हमारे पास एक डिव है और उसकी विड्थ आपको यहाँ पे दिख रही है, ये बहुत बड़ी विड्थ है। अब आप चाहते हैं कि पूरी विड्थ जितनी आ रही है इतनी बटन की भी विड्थ हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप कोई भी बटन बनाएंगे और उस पर क्लास लगाएंगे बी टी एन और उसके साथ एक स्पेशल क्लास लगाएंगे कुछ इस तरीके का बटन बनाने के लिए। जो क्लास है वो है B T N hyphen block. B T N block बनाने से होगा क्या, वो डिस्प्ले ब्लॉक बन जाएगा, मतलब कि वो पूरा विड्थ उतनी कवर कर लेगा जितनी डिव की विड्थ है। तो ये बेसिकली हमारे पास चार अलग अलग साइजेस के बटन होते हैं। इसके अलावा भी हमारे पास दो तरीके की क्लासेस आती हैं। वो क्लासेस क्या होती हैं, वो होती हैं एक्टिव और डिसेबल बटन के लिए। जैसा कि अभी आपने बटन देखा था और इसके ऊपर आपने ब्लू कलर सेट किया हुआ है कुछ इस तरीके से। अब जैसा कि मैंने आपको दिखाया था कि जैसे मैं इस पर होवर कर रहा था तो इसका कुछ डार्क कलर सेट हो रहा था कुछ इस तरीके से। अब आप चाहते हैं कि आपका बटन ये डार्क मोड में ही दिखता रहे, तो इसके लिए आप यहाँ पे क्लास लगा सकते हैं एक्टिव। एक्टिव का मतलब होता है बेसिकली कि आपने उस डिप पर क्लिक किया हुआ है। और इसी तरह हम जो ये बटन है, अगर आप चाहते हैं कि इस पर कोई क्लिक ना कर पाए पर्टिकुलर किसी केस में, तो बटन की जो लुक है वो कुछ स्पेशल दिखेगी। ये देखिए इस तरीके से। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको बटन के साथ एक क्लास और लगानी है डिसेबल्ड। डिसेबल्ड लगाने से होगा क्या कि आपका जो बटन है वो नॉन क्लिकेबल हो जाएगा, आप उस पर क्लिक नहीं कर सकते। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि ये क्लासेस भी हम कैसे यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि हमने ये बटन्स बनाए थे, अब इन पे ही मैं साइज लगा के दिखाता हूँ आपको। तो उसके लिए जस्ट मेरे को क्या करना है, जैसे ये प्राइमरी वाला है ब्लू कलर का बटन जो है, इसको मैं लार्ज बनाना चाहता हूँ। तो उसके लिए जस्ट मेरे को क्या करना है, B T N hyphen L G. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर मैं लार्ज बटन लगाना चाहता हूँ। अब अगर मैं स्मॉल लगाना चाहता हूँ तो क्या करता हूँ, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर सक्सेस में दे देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा एल जी की जगह पे एस एम। ये देखिए यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए, आप देख रहे हैं ये हमारा लार्ज बटन हो गया, ये हमारा मीडियम बटन है जो कि हम नॉर्मल देख ही रहे थे पहले, और ये हमारा बन गया स्मॉल बटन। तो ये एज पर आपकी रिक्वायरमेंट, आप जैसा भी बटन बनाना चाहते हैं, साइज रखना चाहते हैं, वो रख सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको एक ब्लॉक बटन भी बना के दिखाता हूँ। तो उसके लिए जस्ट मैं यहाँ क्या करता हूँ, जहाँ ये हमारा रो डिव बंद हो रहा है, इसी के नीचे यहाँ पर मैं एक दूसरा रो भी बना लेता हूँ और उसके अंदर यहाँ पर कॉल एम डी सिक्स की एक विड्थ वाला भी मैंने एक यहाँ पर एक डिव ले लिया। अब इसके अंदर यहाँ पर मैं यही एंकर टैग कॉपी कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने बटन क्लास लगाई है, बटन प्राइमरी है ब्लू कलर सेट करने के लिए। अब यहाँ पर मैं एक लास्ट जो साइज बचा है हमारे पास बटन ब्लॉक, उसको लगा लेता हूँ। ये देखिए यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर जो कॉल सिक्स है वो पूरी हाफ स्पेस लेता है कंटेनर की। तो देखिए यहाँ तक पूरा डिव आ चुका है। मैं इस पे ऊपर और नीचे से पैडिंग भी लगा देता हूँ। तो जस्ट मैं यही वाली क्लास कॉपी कर लेता हूँ ऊपर से और यहाँ पर इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए, तो ये आपने देखा ये डिस्प्ले ब्लॉक लग गया इस पर, क्लास जो हमारी है सीएसएस की प्रॉपर्टी होती है। अब मैं इसी के साथ आपको दूसरी क्लासेस भी लगा के दिखाता हूँ, जो दो क्लासेस बची हैं, एक्टिव और डिसेबल्ड। तो देखिए जैसे आप यहाँ पे ब्लू कलर का बटन देख रहे हैं, जब मैं होवर करता हूँ तो आप देख रहे हैं यहाँ पे डार्क कलर आ रहा है, सभी में डार्क कलर आता है, रेड में भी आ रहा है, ग्रीन में भी, ग्रे में भी। तो जिस पे भी मैं एक्टिव क्लास लगा दूंगा वो एक्चुअल में इसका डार्क वर्जन नहीं दिखाएगा। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर ये एक्टिव क्लास है हमारी, इसी पे मैं एक क्लास और लगा देता हूँ एक्टिव। यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर पेज को रिफ्रेश। ये देखिए आप देख रहे हैं ये नॉर्मल ब्लू कलर है और जो ऊपर आप देख रहे हैं वो डार्क ब्लू कलर का शेड आ रहा है। इस तरह आप किसी भी कलर के साथ एक्टिव क्लास लगा देंगे तो उसका डार्क कलर नजर आएगा आपको। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जैसे हमारे पास यहाँ पे रेड कलर आ रहा है, इसके ऊपर मैं डिसेबल्ड क्लास लगा देता हूँ। तो यहाँ डेंजर वाले बटन पे मैं गया और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डिसेबल्ड। देखिए यहाँ पर एक चीज़ पे गौर कीजिए, ये हमारा बटन है ना कि एंकर टैग। तो जो डिसेबल्ड नाम की क्लास आई है वो बेसिकली आई है एंकर टैग के लिए। अगर आपको बटन को डिसेबल बनाना है तो उसके अंदर क्लास लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आप बाहर ही लिख देंगे डिसेबल्ड। और अगर आपको एंकर टैग को वो डिसेबल करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से मैंने इसे कॉपी किया और देखिए जैसे मैं ये सक्सेस वाले बटन पे यहाँ पर लगा देता हूँ डिसेबल। तो ये दोनों का अलग अलग तरीका है। बटन के लिए आप बाहर लगाएंगे डिसेबल्ड, और एंकर टैग पे अगर आपको डिसेबल करना है तो उसकी क्लास के अंदर लिखेंगे डिसेबल्ड। यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ का रिफ्रेश। ये देखिए, आप देख रहे हैं दोनों रेड और ग्रीन कलर जो है वो लाइट से हो गए हैं। अब देखिए मैं इस पर माउस कर रहा हूँ तो पॉइंटर भी नहीं आ रहा और ये क्लिकेबल भी नहीं है क्योंकि मैंने इन दोनों को डिसेबल्ड कर दिया। तो ऐसे डिसेबल्ड करने की ज़रूरत पड़ती कब है? देखिए अगर हम कोई फॉर्म बना रहे हैं और उसके अंदर हमने पीएचपी लगाई है या एजैक्स लगाई है, हम चाहते हैं कि जैसे यूज़र सबमिट करे, सिंगल सबमिट होने के बाद हम चाहते हैं कि यूज़र उस बटन पर दोबारा ना क्लिक कर सके जब तक उसकी प्रोसेसिंग कंप्लीट ना हो जाए, तो हम उसको डिसेबल कर देते हैं। तो ये तो सारा काम होता है डायनामिकली, जिसके लिए हम जावास्क्रिप्ट, जेक्वेरी या पीएचपी यूज़ कर सकते हैं। मगर जहाँ पर जस्ट मैंने आपको बता दी कि इसकी हम डिज़ाइनिंग कैसे करते हैं, हमारे पास इसके लिए bootstrap के अंदर क्लासेस कौन कौन सी हैं, एक्टिव या डिसेबल्ड। तो ये थे हमारे सिंपल बटन्स जो आपने इस वीडियो में देखे हैं। इसे नेक्स्ट वीडियो में हम बटन ग्रुप्स करेंगे, जो कि ग्रुप में बटन बनते हैं, तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए। होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.